हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बीस फीट बाय पच्चीस फीट का ये बहुत ही शानदार सा हाउस प्लान है। दोस्तों इसमें आपको दो bedroom, guest room, kitchen, toilet, hall, staircase का सारा सेटअप आपको देखने को मिल जाता है। ये बहुत ही शानदार तरीके से हमने इसको डिजाइन किया है। ये हाउस प्लान हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए वन बाई वन करके सारा डिटेल हम आपको समझा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसका प्लान देखने को मिलता है। इस हाउस प्लान में हम आपको पूरा वन बाई वन करके बेडरूम का साइज, कॉलम का साइज, वॉल का साइज, कैसे इस हाउस प्लान को पूरा सेटअप किया गया है, पूरा थ्री डी में आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। आप लोग वीडियो बीच में स्किप कर देते हैं और बोलते हैं ऐसा है वैसा है, तो ये नहीं करना है, आपको वीडियो को पूरा देखना है। उम्मीद है या हंड्रेड परसेंट आप समझ लीजिए आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ही आएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं सबसे पहला हमारा काम होता है कॉलम को खड़ा करना। कभी भी आप घर बनाएं तो सबसे पहला काम होता है कॉलम को क्रिएट करना, ठीक है। तो कॉलम बना देते हैं। देख सकते हैं दस नौ इंच बाई नौ इंच का आपको कॉलम है और इसकी जो हाइट की बात करें तो ये आपको दस फीट देखने को मिलता है। देख सकते हैं यहाँ पे ये कॉलम तो अपना ये इस तरीके से है। और सरिया की अगर जो हम बात करें तो इसमें आपको चार वर्टिकल सरिया देना है बारह का, ठीक है। और दस इंच की सरिया से रिंग बना के छः इंच का स्पेसिंग पे आपको बंद ही कर देना है। तो देख सकते हैं कॉलम कुछ इस तरीके से आपको पूरा देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं कितना बेहतरीन लग रहा है। इसी तरीके से जब आपका फाउंडेशन जब तैयार हो जाता है ना तो घर का जो लोड है, यानी जो ऊपर का लोड है, ये कॉलम के रास्ते ही ज़मीन पर ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो इसके लिए आप कॉलम की मजबूती ध्यान दें, कॉलम एकदम साहुल में खड़ा होना चाहिए और कॉलम का प्रॉपर क्यूरिंग होना चाहिए। मिनिमम तो चौदह दिन तो करना ही करना है, अट्ठाईस दिन क्यूरिंग किया जाता है, लेकिन आप मिनिमम चौदह दिन इसका क्यूरिंग करें ही करें। क्यूरिंग मतलब इस पर एकदम अच्छे से हेसन क्लॉथ यानी बोरी, यानी गांव में जो बोलते हैं सूती वाला बोरी, उसको अच्छे से लपेट के इस पर प्रॉपर हमेशा क्यूरिंग यानी करते रहना है, यानी पानी डालते रहना, जिससे इसकी मजबूती काफ़ी अच्छा रहती है, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होने के बाद अभी हम आउटर का कॉलम भी सॉरी वाल भी क्रिएट कर देते हैं। तो कुछ इस तरीके से आउटर को वाल बना लेना है। दोस्तों कभी भी आप घर बनाएं तो जो बाहर की दीवार है वो नौ इंच का ही बनाएं। इससे बेनिफिट दो चीज़ का है, एक तो आपका सेफ्टी पर्पज से बढ़िया रहेगा, दूसरा आपके घर में सीलन जो दीवारों में सीलन आने लगता है अंदर की, तो वो नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप हमेशा कभी भी आप घर बनाएं तो ये ध्यान दें कि बाहर की जो दीवारें हैं वो नौ इंच का ही बनाएं, ठीक है। तो देख सकते हैं ये जो हम लेवल की मार्किंग कर रहे हैं ये वाला, ठीक है, ये जो लाइन है ये आपका प्लिंथ लेवल की मार्किंग है, ठीक है। कभी आप घर बनाएं तो उसका भी एक हाइट फिक्स करें, ठीक है। वो हाइट जैसे कि मान लीजिए अभी आपने घर बनाया तो जो हाइट अच्छा मेंटेन नहीं करेंगे तो फ्यूचर में आपका घर का रोड चौड़ा हुआ, हाइट हुआ, तो क्या होता है घर आपका डाउन में चल जाता है, जिससे आपका पूरा पैसा वेस्ट होता है ऊपर करने में, ठीक है। तो इसके लिए आपको ये स्पेशल हाइट देना है दो से तीन फीट। अगर जो आपके घर के सामने का रोड बन चुका है तो उसके हिसाब से दो से तीन फीट की हाइट पे अपना घर बनाए, जिससे आपके घर की सुंदरता भी और बढ़ेगा। और दूसरा चीज़ आपके घर का जो वाटर लॉगिंग की समस्या है वो खत्म हो जाएगी। जैसे मान लीजिए नाल नाला घर के सामने जो है वो सेम लेवल पे हो गया तो पानी अच्छे से फट मतलब जल्दी से नहीं निकल पाता है बाहर में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, घर ऊपर आएगा तो आपके घर का जितना भी वेस्ट वाटर है फटाक से नाले में निकल जाएगा, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें होती हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये जो प्लिंथ लेवल था उसका एक और एडवांटेज है, आपके घर का जो सुंदरता वो बढ़ाता है। अभी आपने देखा जब लाइन नहीं था तो ये घर कैसा लग रहा था, अभी मैंने लाइन कर दिया, केवल ओनली एक लाइन मारा, उससे ये घर का लुक कितना बढ़ गया, ठीक है। अभी इसको कलर करेंगे तो और भी बढ़ जाएगा। तो ये सब सारी चीज़ें होती हैं घर की सुंदरता को बढ़ाने के लिए, ठीक है। अभी देख सकते हैं ये आपका जो सामने का है, अभी अंदर का भी सारा वाल हम क्रिएट करके बताएंगे, बेड का साइज बताएंगे, रूम का साइज, सारा कुछ बताएंगे। यहाँ देख सकते हैं ये बाहर का जो एरिया है, यहाँ पे आपको एक विंडो देखने को मिल जाता है। विंडो का सॉरी लोकेशन थोड़ा सा हम सेट कर देते हैं अपने हिसाब से। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से विंडो का लोकेशन हमने सेट कर दिया और ये विंडो देख सकते हैं यहाँ से कुछ इस तरीके से निकाल दिया। यहाँ पे एक सामने में आपको विंडो देखने को मिल जाता है, ठीक है। चलिए अब अंदर का पहले दीवार खड़ा कर लेते हैं, सारा पार्टीशन वाल, उसके बाद से हम वन बाई वन करके बाहर में भी आएंगे। आपको डोर विंडो किस तरीके से सेटअप करना है ये भी सारी चीज़ें हम आपको बताते रहेंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको पार्टीशन वाल हमने क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। ये देख सकते हैं कुछ ऐसा ही, ठीक है ना। अभी ये सारा खड़ा आपको पार्टीशन वाल की जो दीवारें हैं वो सारा ये, मतलब खड़ा करने के बाद आपको इसमें डोर किस तरीके से फिट करना है ये भी सारी डिटेल हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको एक मेन गेट लगेगा, ठीक है ना। तो ये कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे एक मेन गेट लगा देना है, जिससे सॉरी ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से देख सकते हैं ये आपका मेन गेट हो गया, ठीक है। अभी देखिए ये आपका एक मेन गेट हो गया, ठीक है। मेन गेट से जैसे एंट्री करेंगे तो देख सकते हैं ये आपका गेस्ट रूम है, ये आपका अंदर घुसने का पार्ट है, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक डोर चाहिए। तो डोर के लिए हमने देखिए सिंपल सा यहाँ पे एक यहाँ पे ऊपर की जो वाल है इसको हम चला देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे एक डोर मिल गया। ये डोर की जो साइज रहेगी वो तीन फीट तीन इंच की रहेगी, ठीक है। इसके बाद से आप इधर में देखिए ये आपका मेन डोर है, ठीक है। जैसे कि आपने यहाँ पे एंट्री किया, यहाँ पे आपका सीढ़ी का सेटअप रहेगा। यहाँ से आप एंटर करेंगे सीधे अपने हॉल में। तो हॉल में जाने के लिए यहाँ पे आपको एक मेन डोर दिया जाएगा, ना कि मेन गेट, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे ये देखिए कनेक्ट हो गया। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक मेन डोर है जो इसकी चौड़ाई रहेगा तीन फीट तीन इंच, ठीक है। और ये देख सकते हैं ये आपका टॉयलेट है, टॉयलेट के लिए भी हम बना देते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं टॉयलेट, देखिए दोस्त जो टॉयलेट है आपका उसका जो चौड़ाई है वो कम रहेगा, हाइट सात फीट है लेकिन चौड़ाई कम रहेगा, चौड़ाई रहेगा दो फीट छः इंच का, ठीक है। ये सब सारी चीज़ें आपको ध्यान देना है क्योंकि जो टॉयलेट होता है उसकी चौड़ाई कम रहती है, मेन गेट की चौड़ाई अलग रहती है और आपका बेडरूम की चौड़ाई अलग रहती है, सारे का अलग अलग रहती है। लेकिन हमने यहाँ पे ये घर छोटा है इसके लिए बड़ा साइज़ का डोर नहीं प्रोवाइड किया, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको तीन फीट का अंदर से आपको देखने को एक डोर मिल जाता है ये गेस्ट रूम के लिए, ठीक है। दोस्तों ये हाउस प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट है, ये इतने छोटे में आपको गेस्ट रूम का सेटअप जो मिल रहा है ये काफ़ी बढ़िया है, बेहतरीन भी है, ठीक है। ये देख सकते हैं ये आपका छोटा सा किचन मिलता है ये घर में, ठीक है। ये चीज़ आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा, ये चीज़ किचन का साइज बहुत छोटा है, इसमें आपको एक ही लोग जाके खाना आराम से बना सकते हैं, ठीक है। अगर जो आपकी सिंगल फैमिली है, अगर जो अकेले खाना कोई बनाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, एक लोग बड़े ही आराम से जाके खाना बना सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बेडरूम के लिए इधर से मैंने डोर दे दिया और इस साइड से एक डोर मैं इधर से दे देता हूँ। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ से भी एक डोर का सेटअप मैंने कर दिया, ठीक है। यहाँ से करने के बाद देख सकते हैं ये आपका जो पूरा घर का लुक है वो अभी वाल तक स्लैब को छोड़ के सारा ए टू जेड ओके हो गया, ठीक है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एक डायमेंशन डिटेल। आपने बोल आ, आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगा कि मैंने घर तो बनाऊंगा लेकिन ये पार्टीशन वाल ये कितना बाई कितना पर दूरी पर लगाना है, कॉलम कितना लगाना है, ये सब का डिटेल मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। अगर आपका ज़रूरत पड़ता है तो ये हाउस प्लान का जो आप कभी भी आपको चाहिए तो इसका पी डी एफ में भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा, जिसमें आपको केवल डायमेंशन डिटेल ही दिया रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको केवल आ, मार्क ये वाला आपको शेयर करना पड़ेगा। ये आपका जो वीडियो रहेगा ये वीडियो शेयर करेंगे, मेरे को ही शेयर कर दीजिए, जिससे मैं पता लग जाए कि हाँ ये वाली हाउस प्लान का इनको पी डी एफ चाहिए तो मैं दे दूंगा, ठीक है। ये देख सकते हैं बेडरूम की साइज की बात करें तो आप थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हैं, ये सॉरी, तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। ये यहाँ पे थोड़ा मेजर थोड़ा सा गलत कर दिया है, ये देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ से लेके अगर ये कोने तक की बात करें हम तो सॉरी ये देख सकते हैं दस फीट का है, ठीक है। तो ये बेडरूम है नौ फीट एक इंच बाई दस फीट का ये बेडरूम देखने को मिल जाता है। और इस साइड में अगर जो हम बात करें, सॉरी ये देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करें तो नौ फीट एक इंच आता है। और इसकी लेंथ की बात करें बेडरूम की तो ये देख सकते हैं दस फीट का, यानी जो पीछे दोनों बेडरूम है वो सेम साइज को देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे देखिए किचन, किचन आपको बोले थे थोड़ा सा छोटा है, देख सकते हैं चार फीट दस इंच का। और आपको सॉरी ये इधर से ले लेते हैं, ये देख सकते हैं पाँच फीट एक इंच के आसपास आपको ये देखने को मिल जाता है इधर में किचन। और सेम अपोजिट साइड में इधर देखने को आपको मिलेगा टॉयलेट। टॉयलेट फीट टॉयलेट है चार फीट बाई चार फीट दस इंच का, ठीक है। टॉयलेट टॉयलेट का साइज ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। किचन थोड़ा सा छोटा है, एक ही आदमी जाके आराम से खाना बना पाएगा। बनाने के लिए दो भी आदमी चले जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, जाने के लिए जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे पानी किसी को हाथ धोना है कुछ है तो जा सकता है, कोई दिक्कत ना है। लेकिन खाना बनाने के लिए एक लोग के लिए बहुत ही सफिशियंट जगह है, ठीक है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं गेस्ट रूम की बात करें तो देख सकते हैं आठ फीट इसकी चौड़ाई और लंबाई की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक आपको नौ फीट सात इंच देखने को मिल जाता है गेस्ट रूम। गेस्ट रूम का साइज एकदम परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं ये हाउस प्लान के हिसाब से, ठीक है। तो और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हॉल है, हॉल आपको आठ फीट नौ इंच बाई चार फीट दस इंच के अराउंड में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और ये स्टेयर केस की एरिया की बात करें तो ये देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करें तो आठ फीट इसका लेंथ मिल रहा है। अगर चौड़ाई की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक आपको आठ फीट दो इंच की इसकी चौड़ाई मिल रही है, ठीक है। तो इतना दूर में एक स्टेयर केस बनाने के लिए काफ़ी सफिशियंट जगह है। थोड़ा सा यहाँ से अगर अच्छे से देखेंगे तो देख सकते हैं बाहर में आपको काफ़ी सुंदर सा यहाँ पे एक स्टेयर मिलता है, जहाँ से इससे आप अपने घर के अंदर एंट्री कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आप यहाँ पे सारा कुछ देख सकते हैं, पूरा डिटेल हमने आपको एकदम अच्छे से बारीक से हमने सारा कुछ बताया था। ये हाउस प्लान आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपको जब भी हम कोई न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन बेल में चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। अगर आपका घर के साइड में, यानी ये साइड में या ये साइड में या पीछे आपका खुद का प्लॉट है तो आप इधर विंडो का भी सेटअप दे सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं दे सकते हैं। तो ये जो घर बना है इसके साइड साइड में उनका खुद का ज़मीन नहीं है तो इन्होंने केवल फर्स्ट में ही विंडो का सेटअप देखने को मिल जाता है। अगर आपके घर में ओ टी एस का भी सेटअप चाहिए तो ओ टी एस का भी सेटअप आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्पेस कम है इसके लिए हमने नहीं डाला, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये हाउस प्लान था। तो चलिए इसी तरीके हाउस प्लान देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तीसरा बार बोल रहा हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।